तो फ्रेंड्स इस तरह से आप भी वीडियो बना सकते हैं। तो उसके लिए आपको काइनमास्टर की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स जो मैंने यहाँ पर टिक किया है उसके हिसाब से आपको फ़ोटोज़ लगाना है। तो इधर फुल फ़ोटो लगाना है, तो इधर से भी आपको टिक किया है उधर से फ़ोटो लगाना है। तो उसके लिए आपको प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है, one is to one ratio लेना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको फ़ोटोज़ ब्लैक ब्लैक बैकग्राउंड लेना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको मीडिया पे जाके आपको एक फ़ोटो लगाना है। तो ये फ़ोटो डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो को आपको सेट करना है। तो फ्रेंड्स सेट करने के बाद आपको आपको ये एक फ़ोटोज़ लगाना है। इस फ़ोटो को आपको सेट करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको इस फ़ोटो को सेट करने के बाद आपको नीचे ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद उसको स्क्रीन स्क्रीन करना है और आपको राइट क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको कैप्चर एंड सेव पर क्लिक करना है और आपको यह फ़ोटो सेव करना है। तो फ्रेंड्स यह फ़ोटो ऑटोमेटिकली सेव होता है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको मीडिया में जाके आपको दूसरा फ़ोटो लेना है। तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो को आपको क्रॉप करना है। तो फ्रेंड्स क्रॉप करने के बाद आपको इस फ़ोटो को एडजस्ट करना है। तो फ्रेंड्स अब मैं यह फ़ोटो इधर करता हूँ। तो फ्रेंड्स उसको आपको स्क्रीन में जाके ब्लेंडिंग में जाके स्क्रीन वाला ऑप्शन चूज़ करना है। तो फ्रेंड्स राइट क्लिक करके आपको सेव करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको कैप्चर एंड सेव करना है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको यह फ़ोटो डिलीट करना है वापस। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको जो थर्ड वाला फ़ोटो लेना है। तो, तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो को आपको यहाँ पर सेट करना है। और सेट करने के बाद आपको ब्लेंडिंग में जाके आपको ब्लेंडिंग में जाके स्क्रीन वाला ऑप्शन पर राइट क्लिक करना है और आपको यहाँ पर कैप्चर एंड सेव करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको यह फ़ोटो को डिलीट करना है। तो फ्रेंड्स मैंने जहाँ जहाँ पर टिक किया है आपको उधर से ही फ़ोटोज़ लगाना है। तो फ्रेंड्स मैं फोर्थ वाला फ़ोटो लेता हूँ। तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो को भी आपको आपको यहाँ पर सेट करना है कुछ इस तरह से और आपको थोड़ा सा जूम करना है इस फ़ोटो को। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको सेट करना है और आपको ब्लेंडिंग में जाके स्क्रीन वाला ऑप्शन लेके आपको राइट क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको इस फ़ोटो को ब्लेंडिंग में जाके आपको स्क्रीन वाला ऑप्शन चूज़ करना है और उसकी कैपेसिटी थोड़ी सी लो रखनी है और आपको कैप्चर एंड सेव करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको इस फ़ोटो को डिलीट करना है कुछ इस तरह से। तो फ्रेंड्स जो जहाँ पर मैंने टिक किया है उसी पर आपको फ़ोटोस लगाना है। तो फ्रेंड्स जो फाइव वाला फ़ोटो है उसको भी आपको सेट करना है। जो फाइव वाला फ़ोटो है आपको यहाँ को कट करके आपको यहाँ पर सेट करना है। तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो को आपको एडजस्ट करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो को मैं एडजस्ट कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स उसके बाद एडजस्ट करने के बाद आपको ब्लेंडिंग में जाके स्क्रीन वाला ऑप्शन चूज़ करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको राइट क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको इस फ़ोटो को एडजस्ट करना है। तो फ्रेंड्स एडजस्ट करने के बाद आपको इस फ़ोटो को कैप्चर एंड सेव करना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको फ़ोटोज़ कैप्चर एंड सेव करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको तो फ्रेंड्स ये कैप्चर हो गया है। तो फ्रेंड्स यह फ़ोटो ऑटोमेटिकली सेव होता है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको मीडिया में जाके आपको और एक फ़ोटो लेना है, मतलब तीन फ़ोटो से लेना है। तो फ्रेंड्स मैं यह वाला फ़ोटो लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये, यह इस फ़ोटो को आपको क्रॉप करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो को आपको जूम करना है और आपको सेट करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स सेट करने के बाद आपको ब्लेंडिंग में जाके स्क्रीन वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और कैप्चर एंड सेव पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद इस फ़ोटो को आपको डिलीट करना है कुछ इस तरीके। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको मीडिया में जाके आपको दूसरा वाला फ़ोटो से लेना है, मतलब तीन फ़ोटोस लेने हैं। तो सेकेंड वाला आपको फ़ोटो एडजस्ट करना है कुछ इस तरीके से। तो उसके बाद आपको ब्लेंडिंग में जाके स्क्रीन पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको इस फ़ोटो को एडजस्ट करने के बाद स्क्रीन वाला इफेक्ट मतलब स्क्रीन पर आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको कैप्चर एंड सेव करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको उसके बाद आपको इस फ़ोटो को आपको डिलीट करना है और उसके बाद आपको मीडिया पर जाकर आपका थर्ड फ़ोटो लेना है। तो फ्रेंड्स मैं थर्ड फ़ोटो यह वाला ले, ले रहा हूँ। तो फ्रेंड्स इस फ़ोटो की साइज़ थोड़ी लंबी है तो उसके लिए आपको क्रॉप करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको इस फ़ोटो को एडजस्ट करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स
तो फ्रेंड्स ब्लेंडिंग में आपको स्क्रीन वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, राइट क्लिक। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्लिक करना है और कैप्चर एंड सेव पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स यह फ़ोटो कैप्चर हो रहा है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको इस फ़ोटो को डिलीट करना है। तो फ्रेंड्स जो थर्ड वाली स्टेप है उसको आपको फॉलो करना है। तो फ्रेंड्स जो थर्ड वाला स्टेप है मैं आपको दिखाता हूँ थर्ड वाला स्टेप कैसा है। आपको यहाँ पर मतलब मैं जहाँ पर टिक कर रहा हूँ उस पर आपको फ़ोटोज़ लगाना है। तो इधर इधर मतलब फाइव टाइप्स आपको फ़ोटोज़ लगाने हैं।
तो फ्रेंड्स मैंने जहाँ पर क्लिक किया उधर ही आपको फ़ोटोज़ लगाना है। तो उसके बाद आपको एक one is to one ratio लेना पड़ेगा। तो उसके बाद आपको एडिटिंग में ज़ीरो पॉइंट फाइव का पीछे आना है और फिल स्क्रीन का रेशियो लेना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको पीछे से आपको फ़ोटोज़ लेने हैं एक एक करके। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको फ़ोटोज़ लगाने हैं कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आपको फ़ोटो पीछे से ऐड करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स सभी फ़ोटो को आपको ऐड करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स मैं फ़ोटो को ऐड कर रहा हूँ इस तरीके से आपको भी फ़ोटो को ऐड करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको जो जो फुल स्क्रीन फ़ोटो है मतलब one two three four five six पर जो फ़ोटो है सिक्स लाइन पर, तो फ्रेंड्स उसको आपको उसको उस पर आपको क्लिक करना है और वाइट वाला बैकग्राउंड लेना है और आपको उस पर जूम करना है और जो बाकी का हिस्सा है उसको आपको कट करना है और उसको आपको जूम करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको ओवर एनिमेशन में जाके आपको फ्लिकर वाला एनिमेशन लेना है और आपको राइट क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको डुप्लीकेट करना है और उसके बाद आपको जो पीछे वाला है उस पर आपको सेट करना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हो रहा है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको बैक आना है और आपको यह वीडियो एक्सपोर्टिंग कर रहा है। तो फ्रेंड्स यह वीडियो एक्सपोर्टिंग हो रहा है तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको बैक आना है, आपको प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है, one is to one ratio लेना है। तो फ्रेंड्स आपने एक्सपोर्ट किया हुआ वीडियो है, है आपको लेना है यह वीडियो। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको उधर क्लिक करना है और आपको डुप्लीकेट डुप्लीकेट करना है, आपको सिक्स टू सेवन उसकी वीडियो करना है, मतलब डुप्लीकेट करना है सिक्स टू सेवन बार। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको तो फ्रेंड्स डुप्लीकेट करने के बाद आपको आपको स्पीड आपको थोड़ी सी लो रखनी है, मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव तक आपको स्पीड रखना है और जो फोर्थ वाला वीडियो है उसकी स्पीड भी आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव से आगे रखनी है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको जो उसके बाद आपको उसकी वीडियो का भी आपको और जो लास्ट का वीडियो उसका फाइव पर आपको मतलब zero point five to one इस इसमें आपको रखना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको
तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको लेयर में जाके वीडियो लेनी है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो इस वीडियो को आपको जूम करना है। जूम करने के बाद आपको ब्लेंडिंग में जाके आपको स्क्रीन वाला ऑप्शन पर राइट क्लिक करना है और उसकी कैपेसिटी थोड़ी लो रखनी है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारी वीडियो बन चुकी है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको म्यूज़िक ऑडियो पर जाके आपको जो मैंने डिस्क्रिप्शन में सॉन्ग दिया है आपको ऐड करना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको फिर से आपको फर्स्ट वीडियो को मतलब आपसे हिसाब आपके हिसाब से ही आपको वीडियो की साइज़ कम ज़्यादा आपको स्पीड रखनी चाहिए कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यह वीडियो हो चुका है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.